आज सवेरे भाजपा और जनता दल यूनाइटेड के रिश्तों को लेकर मैं कुछ आंकड़े खंगाल रहा था। बहुत ही चौंकाने वाले आंकड़े सामने आए कि ये जो रिश्ता है भाजपा और जनता दल यूनाइटेड का, लगभग पता चलता है कि देश में सबसे पुराना रिश्ता है ये। दो राजनीतिक दलों का सबसे पुराना रिश्ता अगर है तो वो भाजपा और जनता दल यूनाइटेड का है। दो दशक से ज़्यादा का रिश्ता है। लेकिन इस रिश्ते में आजकल ऐसा लगता है कि हर बात पे झगड़ा हो रहा है। अगर इतना पुराना रिश्ता है तो छोटी-छोटी चीज़ों में भी झगड़ा क्यों हो रहा है, रायता क्यों फैल रहा है, यही राजनीतिक पंडितों को हैरान करता है और राजनीतिक विश्लेषकों को ये बतलाने के लिए मजबूर करता है कि ये रिश्ता अब बहुत लंबा चलने वाला नहीं है। आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar, मैं आपके साथ सरोज सिंह। ताज़ा मामला राज्यसभा चुनाव का है। दो सीटें बिहार में खाली हुई है और दोनों सीटों पर जो उम्मीदवारों का घोषणा होना है उसको लेकर भाजपा और जनता दल यूनाइटेड के बीच रायता फैल चुका है। एक नाम जो अंडरस्टूड है, सभी जानते हैं, उपेंद्र कुशवाहा को राज्यसभा जाना है, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है, इसका ऐलान खुद सम्राट चौधरी ने ही कर दिया था। लेकिन जो दूसरी सीट है राज्यसभा की, वो किसको जाएगी? बहुत सारे नाम की चर्चा रोज हो रही है, लेकिन जाना किसको है इस पर जो हाई लेवल बातचीत हो रही है, बड़े नेताओं के बीच बातचीत हो रही है, उसमें बहुत सारे किंतु परंतु लग चुके हैं। तो वो किंतु परंतु है क्या और इतना पुराना रिश्ता बार बार डोलता क्यों है, यही बात जो है समझ में लोगों को नहीं आ रही है। देखिए, आपको ध्यान है कि एक सीट विधान परिषद की भी खाली हुई है, सुनील सिंह जिसमें थे वो अयोग्य घोषित हुए हैं, तो वो सीट भी विधान परिषद की खाली हुई है। यानी कि दो राज्यसभा की सीट और एक विधान परिषद की सीट खाली है और सब में लोगों को जाना है। तो यही जो खाली हुई विधान परिषद की सीट है, यही भाजपा और जनता दल यूनाइटेड को परेशान कर रही है। जो कहते हैं ना कि एक झगड़े का कोई एक कारण होना चाहिए, तो वो कारण यही सीट है विधान परिषद वाली, कि इसको किसको मिलना चाहिए और इस पर जाना किसको चाहिए। पहले तो तय था कि एक सीट जनता दल यूनाइटेड का जाएगा, एक सीट भाजपा की जाएगी, उपेंद्र कुशवाहा के नाम का ऐलान हो गया था। दूसरी सीट पर हम आएंगे कि उस पर कौन जाने वाला है, उसको लेके क्या टकरार है। लेकिन जो ये विधान परिषद वाली सीट खाली हुई है उसको लेकर भाजपा ने अपना दावा ठोक दिया है।
और यही नीतीश कुमार को परेशान कर रहा है कि ये कैसे हो सकता है। इस पर तो जनता दल यूनाइटेड का स्वाभाविक दावा है, हम भाजपा को ये सीट क्यों दे दें। तो जो हमारे सोर्स हैं वो यही बताते हैं कि भाजपा ने एक बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की है कि अगर आपको विधान परिषद वाली सीट चाहिए तो जो राज्यसभा की दोनों सीटें हैं वो फिर आप भाजपा कोटे में ही दे दीजिए, आप विधान परिषद वाली सीट रख लीजिए। हम दिल्ली की सियासत कर रहे हैं, आप बिहार की सियासत करिए, विधान परिषद वाली सीट आप रख लीजिए और जो राज्यसभा की दोनों सीटें हैं वो भाजपा के खाते में चली जाए। एक समझौता का रास्ता भाजपा ने रखा है जनता दल यूनाइटेड के सामने। लेकिन जनता दल यूनाइटेड के लोगों का कहना है कि इस तरह के लॉलीपॉप देना भाजपा वाले बंद कर दें। राज्यसभा में एक एक सीट की बात है, वो एक एक सीट तो हमारी है ही। जो विधान परिषद की सीट है इस पर जनता दल यूनाइटेड का स्वाभाविक दावा है, ये सीट हम भाजपा के लिए नहीं छोड़ सकते हैं। और यही है टेंशन का कारण, यही है तनाव का कारण। तो जो हमने बात शुरू की थी कि इतना पुराना रिश्ता छोटे-छोटे चीज़ों के लिए भी टेंशन में आ जाता है, तनाव में आ जाता है और बातें जो है पब्लिक में आ जाती है। तो आइए हम पहले बात करते हैं कि जो दूसरी सीट है राज्यसभा की, उस पर जाना किसको है, इस पर क्या मामला फंसा है भाजपा और जनता दल यूनाइटेड के बीच में। तो एक नाम तो उपेंद्र कुशवाहा का है, उसमें कोई किंतु परंतु नहीं है, हम बार बार कह रहे हैं। जो दूसरी सीट है उस पर एक नाम बहुत तेजी से चला था, वो नाम था राजकुमार सिंह का। नाम अभी भी है भाजपा की तरफ से कि राजकुमार सिंह को भेजा जाए। उनका नाम बिहार के डिप्टी सीएम के लिए भी चल रहा है। लेकिन जनता दल यूनाइटेड का कहना है कि उपेंद्र कुशवाहा आपके कोटे से जा रहे हैं राज्यसभा। सम्राट चौधरी ने इसका ऐलान किया था, भाजपा ने इसका वादा किया था, तो वो कोटा भाजपा का पूरा हो रहा है राज्यसभा के चुनाव को लेकर। जो दूसरी सीट है वो जनता दल यूनाइटेड अपना प्रत्याशी देगा उसमें। और जो हमारे सोर्स हैं वो हम आपको बताएं, वो दूसरा नाम है मनीष वर्मा का। अधिकारी रहे हैं, आईएएस अधिकारी रहे हैं, जनता दल यूनाइटेड को ज्वाइन किया है, राष्ट्रीय महासचिव बनाए गए हैं, नीतीश कुमार के खासम खास हैं, उनके जिले के हैं, उनके बिरादरी के हैं और सबसे बड़ी बात उनके भरोसे के हैं। आरसीपी सिंह के बाद किसी अधिकारी पर अगर भरोसा नीतीश कुमार को है तो वो मनीष वर्मा ही हैं। और मनीष वर्मा का नाम काफ़ी आगे चल रहा है जनता दल यूनाइटेड के तरफ से। नाम देखिए शाहनवाज हुसैन का भी आता है बीच बीच में, भोला शर्मा का भी आता है, एरिस्टो फर्मा वाले का। लेकिन अब जो चीज़ फिल्टर होके सामने आ रही है नोटिफिकेशन के बाद, वो यही है कि जो उपेंद्र कुशवाहा हैं वो भाजपा कोटे से जाएंगे, यानी कि जो नवादा वाली सीट, जो vivek thakur वाली सीट खाली हुई है दो साल वाली, उसमें उपेंद्र कुशवाहा जाएंगे। और जो चार साल वाली सीट है जो misa bharti के चुनाव जीतने के बाद खाली हुई है, उससे मनीष वर्मा को जनता दल यूनाइटेड भेजेगा। और जो विधान परिषद की सीट है वो भी जनता दल यूनाइटेड ही रखेगा। तो पहला मामला तो पहले अभी राज्यसभा का निपटना है। 21 अगस्त को है अंतिम तारीख नॉमिनेशन करने की, 21 अगस्त तक ही नॉमिनेशन किया जा सकता है। तो उससे पहले फैसला लेना पड़ेगा भाजपा और जनता दल यूनाइटेड को कि उपेंद्र कुशवाहा के सहभागी हमसफर कौन होंगे, मनीष वर्मा होंगे, भोला शर्मा होंगे या फिर शाहनवाज हुसैन होंगे, कौन होंगे ये तय होना है। जनता दल यूनाइटेड ने मनीष वर्मा के नाम पर वीटो कर रखा है कि मनीष वर्मा को ही भेजना है। यानी मनीष वर्मा अगर गए तो समझिए कि लव कुश जो इक्वेशन बिहार का है नीतीश कुमार का, वो पूरा होगा। कुशवाहा कोटे से उपेंद्र कुशवाहा और जो कुर्मी कोटा है उससे मनीष वर्मा चले जाएंगे, यानी लव कुश इक्वेशन जो है वो पूरा होगा नीतीश कुमार का। तो उनकी स्ट्रेटजी बहुत क्लियर है कि मनीष वर्मा को भेजा जाए चार साल वाले में, दो साल वाले में उपेंद्र कुशवाहा को भेजा जाए, और जो विधान परिषद की सीट खाली हो रही है जनता दल यूनाइटेड अपने हिसाब से उसमें कैंडिडेट देगा। उसमें अभी थोड़ा वक्त है, उसका नोटिफिकेशन भी नहीं हुआ है। लेकिन भाजपा कुछ अलग सोच रही है। जैसा हमने आपको कहा कि राजकुमार सिंह के नाम पर एक सहमति भाजपा के अंदर बनी हुई है। अगर डिप्टी सीएम के लिए नीतीश कुमार तैयार नहीं होते हैं राजकुमार सिंह के नाम पर, तो फिर राज्यसभा में राज भेजा जाएगा राजकुमार सिंह को, क्योंकि जो राजपूत बिरादरी है उसको ज़्यादा दिन तक नाराज़ करके भाजपा रखना नहीं चाहती है, इसीलिए राजकुमार सिंह के नाम को आगे बढ़ाया है। और भाजपा कह रही है कि दोनों सीटें हमको दीजिए, विधान परिषद में आपको जिसको खड़ा करना है, जिनको जितवाना है उनको जितवाइए, कोई दिक्कत नहीं भाजपा को, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा और राजकुमार सिंह को राज्यसभा जाने दीजिए, दिल्ली जाने दीजिए। पटना में विधान परिषद में आपको किसको भेजना है ये आप तय कर लीजिए। देखिए, अंतिम फैसला दिल्ली दरबार में होना है, अभी एक आध हफ्ते का समय है, लेकिन जो मामला फंसा हुआ है उस पर हम लोग चर्चा कर रहे थे कि मामला फंस कहाँ रहा है, नाम किसका है। तो मनीष वर्मा का नाम दूसरे उम्मीदवार के रूप में जनता दल यूनाइटेड के तरफ से बहुत आगे कर दिया गया है। अंतिम मोहर तो दिल्ली में लगेगी। हालांकि मनीष वर्मा वाले नाम को दिल्ली को भी कम्युनिकेट कर दिया गया है कि जनता दल यूनाइटेड के तरफ से मनीष वर्मा को ही आगे किया जाएगा। अब देखिए फैसला क्या होता है, समझौता क्या होता है, क्योंकि रिश्ता बहुत पुराना है और इस पुराने रिश्ते को आगे भी अगर ले जाना है तो इन छोटी-छोटी जिद को छोड़ना पड़ेगा दोनों पार्टियों को, तभी ये रिश्ता आगे जाएगा, वरना रिश्ते को तार तार होने से कोई नहीं रोक सकता। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।